हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा नौ स्पर्श भाग प्रथम के अध्याय बारह agnipath कविता के अभ्यास प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। हमने आपकी स्पर्श विषय के अध्याय एक से लेकर ग्यारह तक सभी के अभ्यास प्रश्न बहुत अच्छे से सॉल्व करा रखे हैं। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। इस क्लास में हम अध्याय बारह agnipath के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करने जा रहे हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है क, कवि ने agnipath किसके प्रतीक स्वरूप प्रयोग किया है? यानी कवि ने इस कविता के अंदर agnipath किसके प्रतीक के रूप में प्रयोग में लिया है वो आपको बताना है। तो उत्तर देखें, कवि ने agnipath का प्रयोग मानव जीवन में आने वाली कठिनाइयों के प्रतीक के स्वरूप में किया है। यानी यहां पर कवि ने agnipath शब्द का प्रयोग मानव जीवन में आने वाली कठिनाइयों के प्रतीक के रूप में या उन्हें दर्शाने के लिए किया है। कवि के अनुसार यह जो जीवन है कैसा है? संघर्षमय है, यानी इसके अंदर संघर्ष चलते रहते हैं, फिर भी इस पर सबको चलना ही पड़ता है और कठिनाइयों का सामना करना ही पड़ता है। कवि का मानना है कि यह हमारा जो जीवन है यह कठिनाइयों, चुनौतियों और संकटों से क्या हुआ है, संकटों से भरा हुआ है और व्यक्ति को अपने जीवन के अंदर इन सभी का सामना करना ही पड़ता है। अतः यहाँ पर कवि ने जीवन के अंदर आने वाली कठिनाइयों और मुसीबतों को प्रतीक स्वरूप समझाने के लिए यहाँ पर agnipath शब्द का प्रयोग किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो, मांग मत कर शपथ, इन शब्दों का बार बार प्रयोग करके कवि क्या कहना चाहता है? कौन से शब्द है कि मांग मत कर शपथ, इन शब्दों के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो कवि ने इन शब्दों का बार बार प्रयोग करके जीवन की कठिनाइयों को सहते हुए आगे बढ़ने की क्या दी है, प्रेरणा दी है। कवि ने इन शब्दों के माध्यम से एक व्यक्ति को जीवन की कठिनाइयों को सहते हुए आगे बढ़ने की प्रेरणा दी है। कवि का कहना है कि इस मुश्किल भरे रास्ते से घबराकर रास्ता नहीं छोड़ना चाहिए, घबराकर कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। और इसी प्रेरणा को देने के लिए कवि ने इस शब्द का बार बार क्या किया है, प्रयोग किया है। ठीक है, अगला प्रश्न है ग, एक पत्र चाह भी मांग मत पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए।
तो इस पंक्ति का जो आशय है, कवि के अनुसार जो मनुष्य है वो अपनी प्रकृति के अनुसार मांगने लगता है और अपनी परिस्थितियों से घबराकर दूसरों की सहायता वो मांगने लगता है। कवि क्या कहता है कि मनुष्य की एक प्रवृत्ति होती है, एक प्रकृति होती है कि वो अपनी प्रकृति के अनुसार क्या करता है, मांगने लगता है। जैसे ही किसी परिस्थिति से घबरा जाता है तो उसमें दूसरों का वो सहयोग मांगने लगता है। इससे उसका आत्मविश्वास क्या होने लगता है, इससे उसका आत्मविश्वास कम होने लगता है। इसीलिए अपनी कठिनाइयों का सामना स्वयं ही करना चाहिए, खुद ही करना चाहिए। यदि थोड़ा भी आश्रय मिल जाए तो उसकी अवहेलना न करके क्या मानना चाहिए, धन्य मानना चाहिए। ठीक है, अगर कोई अवहेलना भी कर दे, आपकी बुराई भी कर दे, कमी भी निकाल दे, तो उसको धन्य मानना चाहिए कि हाँ उसने कमी बताई है और उसको आपको सही करके जीवन के पथ पर आके बढ़ना चाहिए। ठीक है, जहां तक संभव हो किसी से किसी भी प्रकार की कोई सहायता नहीं मांगनी चाहिए, किसी भी समस्या का सॉल्यूशन खुद करना चाहिए। अगला प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित का भाव स्पष्ट कीजिए। आपके सामने पंक्ति दी गई है, तू न थमेगा कभी, तू न मुड़ेगा कभी। तो इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि जो मानव का जीवन है वो कष्टों से भरा पड़ा है, परंतु व्यक्ति इन कष्टों से जूझ कर सदा व्यक्ति को इन कष्टों से जूझ कर या लड़कर सदैव आगे बढ़ते रहना चाहिए। उसे थक हार कर कभी भी बीच में नहीं रुकना चाहिए जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। ठीक है, ये कवि कहना चाहता है। आगे बढ़ते हैं, दूसरी पंक्ति दी गई है, चल रहा मनुष्य है अश्रु सवेद रक्त से लथपथ लथपथ लथपथ। तो यहां पर जो कवि हरिवंश राय बच्चन है उन्होंने मनुष्य को सदैव आगे चलते रहने की प्रेरणा दी है, क्योंकि हमारे इस संघर्ष में जीवन के अंदर कई बार व्यक्ति को आंसू भी बहाने पड़ते हैं, थकने पर पसीने से वो तरबतर भी हो जाता है, इससे शक्ति भी क्या हो जाती है, क्षीण हो जाती है, कम हो जाती है। परंतु फिर भी मनुष्य को किसी भी स्थिति में घबरा कर अपने लक्ष्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, सदैव लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहना चाहिए। ठीक है, ये इन पंक्तियों का आशय है। आगे प्रश्न संख्या तीन, इस कविता का मूल भाव क्या है, स्पष्ट कीजिए। तो इस कविता का मूल भाव यह है कि जो मानव का जीवन है वो संघर्षों से हमेशा भरा रहता है और व्यक्ति को इसमें कई सारी कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ता है। हर पल हर पग पर चुनौतियां मिलती है, परंतु मानव को इन्हें क्या करना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए। इनसे घबरा कर कभी भी पीछे हटना नहीं चाहिए और ना ही मुड़कर देखना और ना ही किसी का सहारा लेना चाहिए। किसी भी प्रकार के संकटों का सामना मनुष्य को स्वयं ही खुद करना चाहिए। बिना थके, बिना रुके, बिना हार माने इस जीवन पथ पर निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। यही इस कविता का मूल भाव है। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय बारह के अभ्यास के जितने भी प्रश्न थे उन सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में भी आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।